हेलो दोस्तों, मेरे चैनल SUKH SAMRIDHI UPAY में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हिंदू धर्म में पंच तत्व में शामिल जल, अग्नि, वायु, धरती और आकाश की बेहद पूजा की जाती है और आस्था भी और विश्वास भी बहुत रखा जाता है इन चीजों पर। इन्हीं पंच तत्वों की तरह इस धरती पर मौजूद वनस्पतियों की भी पूजा की जाती है। ऐसी मान्यता है कि पृथ्वी पर मौजूद पेड़ पौधों की पूजा करने से हमारे जीवन जो होता है उस पर जो बुरे प्रभाव होते हैं, बुरे ग्रह नक्षत्र होते हैं, वो बहुत जल्दी खत्म हो जाते हैं। वेद और शास्त्रों में नवग्रहों में से संबंधित पेड़ पौधों का भी जिक्र मिलता है। इन्हीं पेड़ पौधों में से एक है शमी का पौधा, जो वृक्ष का ही रूप है। शमी के पौधे में शनि देव का संबंध है। इस पौधे को हिंदू शास्त्रों के अनुसार एक बेहद चमत्कारी पौधा भी माना गया है। इतना ही नहीं, शमी वृक्ष की पूजा करने से घर में कभी भी लक्ष्मी की कमी नहीं होती है। बहुत ही अच्छा वृक्ष है। ज्योतिष आचार्य के अनुसार शमी और पीपल ये दो पेड़ ऐसे होते हैं जिनका प्रयोग शनिदेव के प्रभाव को कम करने के लिए किया जाता है। शनिदेव या शनि ग्रह का प्रभाव हर व्यक्ति के जीवन में एक बार जरूर पड़ता है, ये तो आप जानते ही होंगे। तो उसके उपाय भी जरूरी होते हैं। लोग अक्सर पीपल पर पेड़ पर दिया जलाते हैं। ऐसी ही शनि की जो होता है एक और पेड़, ये होता है शमी का। बहुत अच्छा माना जाता है, घर में लगाएंगे तो बहुत अच्छा प्रभाव देता है। शनि के दुष्प्रभाव से बचने के लिए घर के आसपास शमी का वृक्ष जरूर लगा लें। शनिवार को इसके नीचे सरसों का तेल का दीपक जैसे आप पीपल पे लगाते हैं ऐसे ही इस पेड़ पर भी लगाना है। इसके अलावा <coughs> शमी के फूल तथा पत्तों का भी प्रयोग शनि ग्रह के प्रभाव को कम करने के लिए किया जाता है। मान्यता है कि घर में शमी का पेड़ लगा रहने से टोने टोटके नकारात्मक ऊर्जा का घर में कभी भी प्रभाव नहीं पड़ता है। बहुत अच्छा माना जाता है। भगवान भोलेनाथ को भी शमी का पुष्प, शमी का पौधा बेहद प्रिय है। रोजाना की पूजा में अगर आप शिवजी जी को जल चढ़ाते हैं तो शमी का पुष्प भी डाल दो। ये पिंक कलर का जो दिख रहा है, पर्पल कलर का, ये ही होता है शमी का पुष्प। तो ये भोलेनाथ को अगर चढ़ाएंगे तो भोलेनाथ बहुत ही खुश हो रहते हैं। यदि पौधा छोटा है, उसमें पुष्प नहीं है, तो आप शमी के पत्ते भी चढ़ा सकते हैं। और जिन राशियों पर शनि की साढ़े साती चलती है उनके जातकों को रोजाना शमी के पेड़ की सेवा करनी चाहिए। सुबह रोजाना जल चढ़ाएं और शाम को दिया जरूर जलाना चाहिए। शनिवार को पेड़ के सबसे निचले भाग में उड़द की काली दाल, काले तिल जरूर चढ़ाएं। इससे अगर आपके ऊपर शनि की साढ़े साती चल रही है तो उसका दुष्प्रभाव कम होगा। इतना ही नहीं, शमी का पेड़ घर के जो वास्तु दोष होते हैं उनको भी दूर करता है।
कई घरों में ऐसा होता है कि लड़का और लड़की योग्य होते हैं और उनके विवाह में देरी होने लगती है, विवाह जल्दी से नहीं होता है, तो शनि दोष के कारण भी ऐसा हो सकता है। इसके लिए आपको क्या करना है, शमी के पेड़ का उपाय बता रही हूँ। किसी भी शनिवार से शुरू कर सकते हैं आप ये। 45 दिनों तक शमी के पौधे के पास घी का दीपक रोजाना शाम को जलाएं। इससे जो विवाह में अड़चने हैं वो आपकी बिल्कुल सही हो जाएंगी। शाम को घर के मंदिर में दीपक जलाने के बाद रोजाना शमी के पेड़ के पास एक दीपक जरूर जलाएं। ऐसा करने से बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा। आप देखेंगे कि आपके घर में खर्च कम होने लगेंगे और घर में बचत भी होने लगेगी। आपका जो बैंक बैलेंस है फिर से बढ़ना शुरू हो जाएगा। अगर आप शमी के पेड़ की रोजाना पूजा करेंगे और जल चढ़ाएंगे तो घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी। शनिवार के दिन सुबह जल्दी से स्नान करें और साफ गमले में स्वच्छ स्थान पर साफ मिट्टी में शमी का पेड़ लगाएं तो आपके घर में कभी भी पैसे की कमी नहीं होगी। एक बात और बता दूं मैं, जब भी आप पूजा के पेड़ पौधे लगाएं तो साफ ही मिट्टी में लगाएं। माना जाता है गंदी मिट्टी में पेड़ पौधे लगाने से इंसान के ऊपर नकारात्मकता आने लगती है, धनहानि होने लगती है। कभी भी तुलसा जी और भी अन्य जो पेड़ पौधे होते हैं पूजा के, वो हमेशा साफ मिट्टी में ही लगाएं। तो उसे लगाने के बाद आप उपाय के तौर पर पेड़ की जड़ में एक सुपारी और एक रुपए का सिक्का दबा दें। सात पौधा लगाने के बाद उसे थोड़ा गंगा जल भी डाल दें। पौधा में रोजाना आपको जल देना है जिससे वे मुरझाए नहीं। शमी का पौधा ऐसे स्थान पर लगाएं जो एकदम साफ सुथरा हो, यानी कि यहाँ पर नाली का पानी, कूड़ा कचरा बिल्कुल भी ना आए। यहाँ एक बात का और ध्यान रखें कि इसकी पूजा भी जरूरी है और ये भी ध्यान रखें कि वहाँ पर कोई थूके नहीं। शमी का पौधा लगाने के लिए बिल्कुल साफ मिट्टी का ही प्रयोग करें। मिट्टी नाली के आसपास की या गंदे स्थान की ना हो, बिल्कुल साफ मिट्टी लाएं। शमी का पेड़ आप अपने घर के किस दिशा में लगा सकते हैं बताती हूँ। आप वह घर के बाहर जाएं और वे दाएं हाथ की ओर पड़े, ऐसा करें, दाएं हाथ की तरफ लगाना है। अगर आपके घर के बाहर इस तरह की जगह नहीं है तो आप घर की छत पर भी लगा सकते हैं इस पौधे को। छत पर लगाएं तो इसे आप दक्षिण दिशा में रखें। यहाँ अगर धूप न मिले तो इसे पूर्व दिशा या ईशान कोण में भी रख सकते हैं। ज्योतिष के और और वनस्पतियों को बहुत ही खास और चमत्कारिक माना जाता है।
वास्तु में कुछ पेड़ पौधे।
कुछ पौधे ग्रह नक्षत्रों के प्रभाव को कम करने में उपयोगी माने जाते हैं तो कुछ पौधों में भगवान का वास होता है, देवताओं का वास होता है। आज हम इसी के बारे में बता रहे थे आपको। तो शमी के पौधे का संबंध जैसे कि मैंने बताया शनि से है और आपको ये जरूर लगाना चाहिए जिससे हमारे घर में माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती रहे और कभी भी हमारे घर में शनि की दृष्टि ना रहे।
और जो हमारे ग्रह हैं वो हमारे ग्रह शांत होते रहें। तो मैंने सारी बातें बताई आपको इससे संबंधित। तो आपको video उपयोगी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा और कमेंट में जय माता दी जरूर लिखिएगा। और अच्छा लगता है अगर आप हमें कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, हमें अच्छा लगता है कि हमारी video आपको पसंद आ रही है। तो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you.